Hey my beautiful welcome back to my channel. So आज ना हम एकदम नॉर्मल सा फ्रेंड्स के साथ घूमने जाने के लिए गेट रेडी करेंगे। तो पहले मैंने लगाया है पर गुलाब जल। अब थोड़ा सोख होने के लिए इसे रख देंगे। अब मैं यूज़ करूँगी लोटस का वाइट ग्लो। ये ना बहुत ही मिनिमल वाइट कास्ट दे देता है, जो कि फेस के लिए थोड़ा सा ना ग्लोइंग इफ़ेक्ट भी आ जाता है। तो मुझे कभी भी बहुत फास्ट कहीं जाना होता है ना तो मैं एज अ बेस इसे ही लगाती हूँ। बहुत ज़्यादा मॉइस्चराइजिंग होता है ये। तो थोड़ा एक्सेस हो गया था तो मैंने हाथ में ही इसे लगा रहने दिया कि पहले वीडियो बना लेते हैं, फिर करेंगे। Now I am using Fit Me Maybelline Fit Me का concealer in the shade three zero ये मेरे स्किन टोन से बिल्कुल मैच है। बिल्कुल मैच इन द सेट बहुत ज़्यादा ही मैच है और मेरे स्किन से बहुत ज़्यादा इवन भी हो जाता है। आ, लगता नहीं है कि कुछ एक्स्ट्रा प्रोडक्ट्स यूज़ किया है। बहुत ही ज़्यादा इवन और क्लीन लुक दे देता है। तो मैं इसे अपने नोज़ पे अंडर आइज़ जहाँ जहाँ थोड़े से विजिबल एक्ने हैं मेरे मैं वहाँ पे लगाऊँगी। और आप देख सकते हो मैं कहाँ कहाँ पे है थोड़े से। मैं इसे मोस्टली ब्रश से ही करती हूँ और आप चाहे तो इसे ब्लेंडर से भी ब्लेंड कर सकते हो। बट मैं बहुत ही कम प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ तो मैं ब्रश से ही करूँगी। ये एक्चुअली मैं आई शेडो ब्रश से ही इसे ब्लेंड कर रही हूँ। ये ब्लेंड हो जाता है क्योंकि मैं बहुत ही लेस अमाउंट में इसे अप्लाई करती हूँ। Now nose पे मैं थोड़े से अपने अपर लिप्स में भी इसे लगाती हूँ। वहाँ पे लोअर लिप्स के नीचे थोड़ा सा ब्लैकिश है just because of acne marks तो मैं वहाँ पे लगा के अच्छे से ब्लेंड कर लेती हूँ। नाउ आप अच्छे से इसे ब्लेंड करके एक फाइनल ब्लेंड करके ना एक फाइनल ब्लेंडिंग टच बोल सकते हो। ना उसे इवन और करने के लिए, क्योंकि ब्रश से ना करने से कभी कभी मार्क्स रह जाते, थोड़े पैची हो जाते हैं किसी किसी एरिया से। सो, मैं एक बार ब्लेंडर से इसे अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। Now I am using the Maybelline Fit Me का कॉम्पैक्ट पाउडर। मैं इसे थोड़ा सा एंगल्ड पफ्ड ब्रश से इसे थोड़ा सा डैप करके फिर इसे जहाँ जहाँ कंसीलर लगाया था आइज़ पे, अंडर आइज़ पे, चेक्स पे, नोज़ पे, फोरहेड में, और उसके बाद बहुत ही कम अमाउंट लेके डैप करके पूरे फेस में ना एक इवन टोन देने के लिए मैं पूरे पूरे फेस में उसे ब्लेंड कर लूँगी। Now I am using A D S का आईब्राउ पैलेट। मैं इसे आईब्राउ ब्रश की हेल्प से ना इसे अच्छे से कोम करके, मतलब इसे मैं थोड़ा सा लगा के डैप करके फिर इसे कोम करूँगी। मैं इसका ब्रश नहीं लूँगी, आईब्रो ब्रश नहीं यूज़ करूँगी क्योंकि मुझे बोल्ड लुक नहीं देना, बहुत ही नेचुरल रखना है। Now I am using Glam twenty one का जेल मस्कारा, ये सुपर लेंथ है, पर उसके पहले ना मुझे um, कल आई लैश कर्लर से पहले मैं कर्ल कर लेती हूँ, मुझे बहुत पसंद है कर्ल करना।
फिर मैं वही मस्कारा अप्लाई करूँगी और लोअर लैशेस में भी अच्छे से अप्लाई करेंगे। अच्छा लुक देता है लोअर लैशेस को कभी स्किप नहीं कीजिएगा आप लोग। Then I am using M N M का मेकअप एंड मोर का ज़ीरो फाइव शेड में पिंक न्यूड कलर। ये ना मैं ब्लश के लिए कॉलेज वगैरह कभी भी जाती हूँ ना तो मैं इसे ब्लश को अप्लाई करती हूँ क्योंकि बहुत ही स्वीट कलर है इसका। मैं पहले ब्लेंडर से करने की कोशिश की, पर मुझे ना फिंगर से करने की आदत है, फिर इसे स्मूथ टच देने के लिए ना मैं ब्लेंडर की हेल्प से इसे कर लेती हूँ। चिक्स पे ब्लेंडर ही यूज़ करती हूँ, बट नोज़ एंड चिन में ना मैं इसे फिंगर से ही करती हूँ। एक बार फिर से फिंगर से टचअप करके complete. Then bindi and then my favourite Mamaearth का लाइट शेड पिंक का लिप बाम, बहुत ही हाइड्रेटिंग है, आपको पता ही है मेरा कितना फेवरेट है। ना एक ना लोकल ड्रग स्टोर से मैंने ना इसे, इस लाइनर को ख़रीदा था, बहुत ही बोल्ड लिप लाइनर है, बहुत ही अच्छा कलर देता है। ना ये लिपस्टिक भी ऊज़ी का ही है, ये बहुत मैट फिनिश है, वुडन कलर का लिपस्टिक है ये, तो बहुत अच्छा बोल्ड और क्लीन लुक देता है। ये लिपस्टिक मेरा अभी करंट फेवरेट है, actually not lipstick, the shade, मतलब इसका शेड इतना अच्छा, और जब ये ड्राई हो जाता है ना बिल्कुल लिप्स में पैचीनेस कुछ भी नहीं रहता, बहुत अच्छा है। I am using Wet n Wild का पीची पी का हाइलाइटर, तो मैं इसे फ़ैन ब्रश के हेल्प से इसे डैप करके थोड़ा सा नोज़ पे, चिन पे, high points of my forehead और चिक्स में अप्लाई करूँगी। फिर एक ना प्रिसाइज ब्रश लेके मैं अपने उसी पैलेट से, वेट एन वाइल्ड के ही पैलेट से मैं अपने इनर कॉर्नर्स में इसे अच्छे से लगाऊँगी। अच्छी बात यह है कि आप इसे ना बार बार इसे अप्लाई कर सकते हो, मतलब आपको जितना हाइलाइटर अप्लाई करना है, जितना ज़रूरत है उस हिसाब से आप कर सकते हैं। उसी ब्रश से मैंने आई ब्रॉज के ऊपर भी कर लिया है। ये है मेरा final look. Hope so you like the video and don't forget to like, share and subscribe my channel. And for.